जय हिंद साथियों। साथियों, सेना भर्ती रैली 2021 व 22 के लिए खुशखबरी आई है कि सभी सेना भर्ती रैली confirm हो चुकी है दोस्तों। दोस्तों, सभी ARO से नोटिफिकेशन वह confirm Uttar Pradesh, Uttarakhand, Rajasthan, Punjab, Haryana इन स्टेट से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी आई है कि उनके ARO से confirm नोटिफिकेशन जारी हो चुका है दोस्तों। चाहे कोई से भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करने वाले युवा है, उनके लिए सेना भर्ती रैली के लिए अच्छी खबर आ चुकी है दोस्तों। तो दोस्तों, आप वीडियो अंत तक ज़रूर देखना ताकि आपको अपने स्टेट के बारे में सेना भर्ती रैली का confirm नोटिफिकेशन है दोस्तों, उसके बारे में जानकारी का पता चल जाएगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा स्टेट से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए ये अच्छी खबर है दोस्तों। तो दोस्तों, आप सेना भर्ती रैलियों के बारे में अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल पर यदि फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जो पास में बेल आइकन दिखाई दे रहा है उसको प्रेस कर लेना दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, सेना भर्ती रैलियों के बारे में जानकारी आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी दोस्तों। दोस्तों, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, कमेंट यदि किसी भी सेना भर्ती रैली ARO से बिलोंग करते हो तो आपको जानकारी नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों, सभी ARO से नोटिफिकेशन जारी हुए है दोस्तों, उसमें देखते हैं सबसे पहले उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के युवाओं के लिए अच्छी खबर आई है दोस्तों युवाओं के लिए। उसके बाद में राजस्थान, पंजाब, हरियाणा स्टेट से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए नोटिफिकेशन दिखाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं हेडक्वार्टर रिक्वायरमेंट जोन यूपी और उत्तराखंड लखनऊ ARO से बिलोंग करने वाले डिस्ट्रिक्ट के लिए सेना भर्ती रैली का नोटिफिकेशन confirm हुआ है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, क्रमांक संख्या एक से ARO बरेली के ज़िले के लिए है बारह, उनके लिए सेना भर्ती रैली है वो 8 अप्रैल से शुरू होकर 30 अप्रैल 2021 तक होने जा रही है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इन सेना भर्ती रैली का जो स्थान है वो फतेहगढ़ के अंदर होगा, ARO बरेली से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए दोस्तों। दोस्तों, इसके लिए ज़िले हैं बरेली, बदायूं, शाहजहाँपुर, पीलीभीत, हरदोई, सीतापुर, लखीमपुर, श्रावस्ती, संभल, फर्रुखाबाद, बलरामपुर और बहराइच। इन जिलों से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए 8 अप्रैल से शुरू होकर 30 अप्रैल 2021 तक सेना भर्ती रैली का confirm नोटिफिकेशन आ चुका है दोस्तों। दोस्तों, आप ARO बरेली से कॉन्टैक्ट नंबर पर बात कर सकते हो और सेना भर्ती रैली confirm है आपके ARO से 8 अप्रैल से शुरू होकर 30 अप्रैल 2021 तक दोस्तों। दोस्तों, उसके बाद में बात करते हैं मेरठ ARO से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए जो सेना भर्ती रैली होगी 12 मई से 10 जून 2021 तक सेना भर्ती रैली का स्थान होगा मुजफ्फरनगर। दोस्तों, मेरठ, शाहजहांपुर, मुजफ्फरनगर, गौतम बुद्ध नगर, बिजनौर, बागपत, गाजियाबाद, मुरादाबाद, बुलंदशहर, अमरोहा, हापुड़, रामपुर, शामली, इन तेरह जिलों से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए सेना भर्ती रैली 12 मई से शुरू होकर 10 जून 2021 तक सेना भर्ती रैली का आयोजन होने जा रहा है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद बात करते हैं वाराणसी से। वाराणसी से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए 3 सितंबर से शुरू होकर 27 सितंबर 2021 तक सेना भर्ती रैली का आयोजन होने जा रहा है दोस्तों। दोस्तों, सेना भर्ती रैली स्थान होगा वाराणसी। वाराणसी के अंदर सेना भर्ती रैली होगी वाराणसी, गोरखपुर, देवरिया, चंदौली, आजमगढ़, मऊआ, बलिया, गाजियापुर, जौनपुर, सत्तरवादिया नगर, मिर्ज़ापुर और सोनभद्र। इन बारह डिस्ट्रिक्ट के लिए सेना भर्ती रैली का आयोजन होगा। वो वाराणसी के अंदर होगा। तीन सितंबर से लेकर 27 सितंबर 2021 तक उत्तर प्रदेश स्टेट के युवाओं के लिए सेना भर्ती रैली का आयोजन होने जा रहा है दोस्तों। दोस्तों, उसके बाद में बात करते हैं अमेठी। अमेठी के सेना भर्ती रैली होगी पाँच अक्टूबर से शुरू होकर 25 अक्टूबर 2021 तक, जो फैजाबाद के अंदर सेना भर्ती रैली का आयोजन होने जा रहा है। उसके लिए सुल्तानपुर, रायबरेली, अंबेडकर नगर, कोसी बी, प्रतापगढ़, महाजन बस्ती, कुशीनगर, सिद्धार्थनगर, अयोध्या, संत कबीर नगर, प्रयागराज और अमेठी तेरह डिस्ट्रिक्ट के लिए सेना भर्ती रैली का आयोजन होगा, जो फैजाबाद के अंदर अमेठी ARO से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए अच्छी खबर है दोस्तों। अब बात करते हैं लखनऊ। लखनऊ ARO से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए 9 नवंबर से शुरू होकर 27 नवंबर 2021 तक सेना भर्ती रैली का आयोजन होने जा रहा है दोस्तों। तो दोस्तों, ये सेना भर्ती रैली कानपुर के अंदर आयोजित होगी। उसके लिए लखनऊ, बाराबंकी, उन्नाव, कानपुर देहात, कानपुर नगर, हमीरपुर नगर, महोबा, वादा, चित्रकूट, फतेहगढ़, गोंडा, औरैया और कन्नौज डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए सेना भर्ती रैली का आयोजन होने जा रहा है दोस्तों।
दोस्तों, उसके बाद में बात करते हैं लेंसारो, जो अभी सेना भर्ती रैली कोटद्वार के अंदर उत्तराखंड स्टेट से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए आई थी दोस्तों। दोस्तों, उन्हीं युवाओं के लिए सेना भर्ती रैली अब पाँच दिसंबर से शुरू होकर 20 दिसंबर 2021 तक होने जा रही है दोस्तों। ये सेना भर्ती रैली कोटद्वार के अंदर आयोजित होगी दोस्तों। दोस्तों, इसके लिए चंबोली, देहरादून, हरिद्वार, पांचोड़ी गढ़वाल, रुद्रप्रयाग, टेहरी गढ़वाल और उत्तरकाशी के युवा सेना भर्ती रैली में भाग लेंगे। जो अभी हाल ही में जनवरी माह के अंदर सेना भर्ती रैली हुई थी दोस्तों, उनके लिए सेना भर्ती रैली दिसंबर के अंदर आ चुकी है दोस्तों। कोटद्वार के अंदर इस सेना भर्ती रैली का आयोजन होने जा रहा है दोस्तों। अब बात करते हैं अल्मोड़ा। अल्मोड़ा ARO से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए सेना भर्ती रैली 6 जनवरी से शुरू होकर 31 जनवरी 2022 तक सेना भर्ती रैली का आयोजन होगा दोस्तों। दोस्तों, इसके लिए अल्मोड़ा, बागेश्वर, नैनीताल, ऊधम सिंह नगर के युवा सेना भर्ती रैली में भाग लेंगे। यह सेना भर्ती रैली रानीखेत के अंदर आयोजित होने जा रही है दोस्तों। दोस्तों, पिथौरागढ़, चंपावत और पिथौरागढ़ नगर से युवा जो बिलोंग करते हैं डिस्ट्रिक्ट से, उनके लिए सेना भर्ती रैली 6 जनवरी से शुरू होकर 31 जनवरी 2022 तक सेना भर्ती रैली उत्तराखंड स्टेट के लिए आई हुई है दोस्तों। तो दोस्तों, इन दो स्टेट से बिलोंग करने वाले युवाओं के लिए अच्छी खबर है। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के युवाओं के लिए सेना भर्ती रैली 2021 और 22 के अंदर होने वाली सेना भर्ती रैली की संपूर्ण जानकारी मिल गई है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अब बात करते हैं राजस्थान से। राजस्थान से जोधपुर ARO के लिए कंफर्म नोटिफिकेशन हुआ है दोस्तों। उसकी सेना भर्ती रैली आज से शुरू हो गई है, जो 8 फरवरी से चलकर 27 फरवरी 2021 तक सेना भर्ती रैली के लिए 11 डिस्ट्रिक्ट के सेन युवा भाग्य आजमाएंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज सभी 11 डिस्ट्रिक्ट के युवा सेना भर्ती रैली में भाग लिए थे। उनमें से लगभग बात करें तो सेना भर्ती रैली स्थल पर पहुंचने वाले युवाओं की, उसमें से 150 कैंडिडेट सेना भर्ती रैली में सफलतापूर्वक दौड़ पास की है दोस्तों। दोस्तों, अब बात करते हैं मुजफ्फरपुर सेना भर्ती रैली में कितने युवा आज के दिन पास हुए हैं, उसके बारे में जानकारी दोस्तों। तो दोस्तों, बात करते हैं सेना भर्ती रैली में दौड़ के लिए शोल्डर ट्रेडमैन के पदों के लिए वैकेंसी थी दोस्तों, उसके लिए 406 युवा वो सफलतापूर्वक 1600 मीटर दौड़ पास किए। मुजफ्फरनगर सेना भर्ती रैली जो अभी सेना भर्ती रैली चल रही है दोस्तों। मिर्जापुर सेना भर्ती रैली में ग्यारहवें दिन रविवार को मधुबनी, सीतामढ़ी व समस्तीपुर के युवा सेना भर्ती रैली ट्रैक मैन के लिए आवेदन किया था। उनके लिए सेना भर्ती रैली की दौड़ का आयोजन किया था। उनमें से 406 कैंडिडेट वो सफलतापूर्वक दौड़ पास किए दोस्तों। दोस्तों, इस सेना भर्ती रैली के लिए आने वाले युवाओं की बात करें तो तीन हज़ार आठ सौ छियासी कैंडिडेट सेना भर्ती रैली के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया था, परंतु सेना भर्ती रैली स्थल पर कैंडिडेट दो हज़ार पाँच सौ सड़सठ कैंडिडेट पहुँचे थे, उनमें से चार सौ छः कैंडिडेट सफलतापूर्वक दौड़ पास की है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, सभी पदों पर आरक्षित जो चक्कर मैदान के अंदर सेना भर्ती रैली चल रही है, जिसमें काफ़ी सारे युवा जो यूपी से बिलोंग करने वाले युवा हैं, वो फर्जी डॉक्यूमेंट बनवा कर सेना भर्ती रैली में आए थे, परंतु उन सभी युवाओं को कागजात जांच के बाद में उन्हें सेना भर्ती रैली से बाहर कर दिया गया। अब तक ये सिलसिला थमा नहीं है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा फर्जी युवा जो यूपी से बिलोंग करने वाले युवा हैं, वो अपने फर्जी डॉक्यूमेंट बनवा कर सेना भर्ती रैली में भाग लेने के लिए आ रहे हैं, परंतु सेना के हाईटेक सिस्टम के आगे वो सभी धराशायी हो रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों, सेना भर्ती रैली की अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहना दोस्तों। तो दोस्तों, और भी अधिक आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो। और दोस्तों, किसी भी प्रकार की कोई भी ARo से भर्ती के बारे में जानकारी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर सकते हो या हमारे ईमेल पर मेल कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों, वीडियो अंत तक ज़रूर देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।